दूल्हा, पंडित जी पत्नी को दाईं तरफ बैठाऊं या बाईं तरफ? पंडित, बेटा किसी भी तरफ बैठा ले, बाद में तो सिर पे ही बैठेगी। <laughs> भाइयों, बॉर्डर की तरह हो गए हैं आजकल के शरीर, बारह महीने गोलियां चलती रहती है। आज का ज्ञान, समय और साबुन के अलावा अगर हाथ से कोई चीज़ फिसलती है तो वो है आम की गुठली। भाइयों, पुरुष का आखिरी गुरु उसकी पत्नी होती है, उसके बाद ना तो किसी ज्ञान की आवश्यकता होती है और ना ही कोई ज्ञान काम आता है। भाइयों, जोड़ियां तो ऊपर बनती हैं, नीचे तो सिर्फ झगड़ने के लिए ही आती हैं। कैसी कही। आज का ज्ञान, पति चाहे कितना ही नालायक निकम्मा क्यों ना हो, लेकिन पत्नी उसे पड़ोसन के हाथ नहीं आने देती। <laughs> छोटी मगर मोटी बात, पति की उम्र भूखा रहने से नहीं बल्कि चुप रहने से बढ़ती है। हाँ। भाइयों, अब तो सर्दी ने भी हल्की हल्की सी मिस कॉल मारनी शुरू कर दी है। भाइयों, औरतों को केवल एक ही बात पसंद होती है, गप्पे और गोलगप्पे। <laughs> कैसी कही। भैया, जब खुद की जिंदगी में ग्रहण लगा हो तो सूर्य को क्या देखना। आजकल पैर छूना ही सम्मान की बात नहीं है, किसी के आने पर मोबाइल साइड में रख देना भी बहुत बड़े सम्मान की बात है। भाइयों, अगर औरत मर्द की बराबरी करना चाहती है तो एक ही सूट को दस शादियों में पहन कर दिखाए। ये गूगल मैप वाले ये नहीं बता सकते कि अगले मोड़ के ऊपर आर टी ओ खड़ा है, अपने डॉक्यूमेंट चेक कर ले या तो यहाँ से वापस कट लें।
भैया अच्छा, क्या हो गया भैया, इतना उदास क्यों बैठे हो?
कल को मेरी गर्लफ्रेंड की शादी है।
कोई बात नहीं भैया, आपको कोई और मिल जाएगी।
मुझसे ही शादी है।
बहुत अफसोस हुआ सुन।
भाइयों, दुख इस बात का नहीं श्रीमती घर का काम करवाती है, दुख इस बात का है कि काम खत्म हो जाने के बाद फोन पर सहेली से कहती है ये तो किसी काम के नहीं।